नवस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ लखवा यानि पेरालाइसिस दोस्तों क्या होता है, क्यों होता है, आहरवेग दरश्टी से इसका क्या है पेरालाइसिस में आहरवेग हम क्या-क्या उचार ले सकते हैं इसके लिए कौन-कौन सी जड़ी बुटियां हम ले सकते हैं और इसके लिए हम क्या क्या ट्रीट्मेंट करवा सकते हैं दोस्तो सबसे बहले मैं बात करूँ पैरलाइसिस यानि लक्वा की तो लक्वा होने पर पड़वावित हिस्सा है वो काम करना बंद कर देता है या शरीर का कोई एक इसा भी हो सकता या अपना पूरा सरीर भी हो सकता है दोस्तो ये बिमारी किसी चोट या पिर जो अपने जो नसे होती है उनमें जो बलड की सफलाई है अगर उसमें प्रोप पर कुछ भी गटना करम होता है उसमें जो भी मास्पेस यानि मसल्स हैं वो इफेक्टिट होती है आयरवेद में लक्वे को पक्सागात बोला गया है इसमें वर्णन क्या गया है कि वाद्दोस बढ़ने या सुंतुलित होने पर शरीर के एक हिसे के जो अंग है उसमें जो सवेतनाई होती है यानि जो संसेशन है और जो मोटर है मुमेंट करने वाले जो कारी हैं उनमें नुपसान पोचता है तो इसको आपने अर्दांगवात यानि पैरलाइसिस का संग्या दी जाती है दोस्तो आयरवेद को आयरवेद में पक्सागात को अगर आप नियंतरिन करते हैं तो इसमें सबसे अच्छी जो थेरपीज होती है बंचकरम थेरपीज होती है जिसमें सनेयन आता है सनेयन में तेल लगाने के लगलग विधिया होती है जिसको अब्हेंग बोलते है या अबैंतर सनेयन बाहिये स्वेदन इसके बाद में स्वेदन करवाय जाता है steam करवाई जाती है उसके बादे में बस्ती दी जाती है इनिमा दी जाता है उसके दवाा नस से दी आ जाते है नाक से जो घूसती है वो ती जाती है तो यह कुछ ऐसे जो therapy है जो पन्च करम चीच से आमें इसमें काम मिल जाती है पक्सकाति याने paralysis को करने के लिए इसमें कुछ जड़ी भूटिया हैं जैसे ऐस्वगंदा सबसे अच्छा काम करती है बला इसमें अच्छा काम करती है निर्गुंडी इसमें अच्छा काम करती है ये कुछ जो हर्बल जो चूरन है मैंने आपको ये बताए हैं इसका आप यूज कर सकते हैं इसके पूर मुंगदाल और अनार इनको आप सामिल कर सकते हैं तो दोस्तों यह अभी आयरवेद की दस्टिकोन से सबसे पहले जो मैंने इस्टार्टिंग में आप उसे जो चर्चाएं की हैं अब हम इनको फुल डिटेल में जानते हैं जो भी ट्रीट्मेंट है वो आयरवेद की दस दोस्तों एक आहाम साक्यूसन है कि पैरलाइसिस का अगर हम टेस्ट करवाएं तो हमें कौन सी विटामीन की कमी मिलती है तो इसका सबसे अच्छा आन्चुर है विटामीन B12 यानि B कॉम्प्लेक्स की कमी पैरलाइसिस के पैंस्टिकों मिलती है और यह है पूरी तरह से अप विटामीन B12 का टेस्ट जरूर करवाएं अगर आपको पैरलाइसिस के आसन का है तो दोस्तों अभी हम समझते हैं आईरवेद के दर्शिकोंड से जो लकवा यानि पैरलाइसिस क्या होता है दोस्तों पक्सागात आईरवेद में पैरलाइसिस को वो लगया है यह वाद दोस के संदूलित के कारणा होता है जो वाद दोस है वो अपना है संदूलित हो जाता है सरीर में मैं लिए अपने पास तीन दोस होते हैं वाद पितकफ तो आपको हमेसा यह याद रखना है कि पारलाइसिस अपने वाद दोस के पलकोप के कारणा होता है जब यह वारी किसी एक बॉलने की में दीकत और अरदित होता है जो चेहरे का पर्लैसिस होता है उसका संबन्ध भी पर्लैसिस से हो सकता है आइरवेद के उनुसार पकसा घात को लंबे समय तक 3-4 मैने नियन देड करने के लिए अार्वेद में पंचकरम होता है जिसमें स्वेदन, सनेहन, सीरो बस्ती, विरेचन यह आदी जो पंचकरम की जो प्रोसेस होते हैं इनको हम यूज कर सकते हैं जिसमें पंचकरम में से अईरवेद के बहुत अच्छे रिज़र्ट आते हैं तो दोस्तो तो सबसे बहले मैं बात करूँ पैरलाइसिस आयरविदा के एकोडिंग आता क्यों है तो दोस्तों इसके तीन जो कंडिशन होती है सबसे पहले मद का मतलब होता है किसी तरह की दवा या तत्वा की सेवन की वज़ए से उलजन में रहना यानि बेसूद रहना कोई इंशान जो भी सीवे की जो गड़ना होती है उसमें कोई वेक्ति दिमाग की रूप से कोमाग में चला जाए पक्सागात की करण शरीर के परवाई जो इससे हैं उनमें सुनापन रहता है दरद रहता है जो मोटर फंक्शन होते है हाथ हो पैर उसके शरीर के जो भी अपना जो संचा तो दोस्तो अब माद करूँगा पंचकरम की पैरलैसिस में हम कोर कोन सी पंचकरम की वीदिया कर सकते हैं किनका हम यूज कर सकते हैं तो आप इनको जरूर किसी भी पैरलैसिस पैसेंट को अगर नजदी की पंचकरम सेंटर ले जाते हैं तो उसमें ये प्रोसेस उसमें करने हैं जिसके आफ जानकर ही ले सकते हैं सरीर में इंदर पिलाने के लिए भी देते हैं और सरीर के बाइं करने में यानिए या फिर सीरो दारा के रूप में democracas ka रूप में हम इसका सनयन का यूज कर सकते हैं स्वेधन, स्वेधन का मतलब होता है लंबे समय तक पक्सागात को निये इंतरिंट करने के लिए स्वेधन की सला दी जाती है इसमें पैसेंट को स्टीम दिया जाता है यानि वाफ दी जाती है और इसकी भी अलग-अलग स्वेधन की अलग-अलग तरह से किया जा सकता है तो सेकंड जो प्रोसेस है वो स्वेधन किया जाता है उसके लावा मर्दू विरेचक दिया जाता है पैसेंट को विरेचन करम करवाया जाता है उसके लावा दोस जब भी बढ़ता है तो उसका सब से अचह treatment होता है exhalation is anaemia यारिग बस्ति ई Right जिसमें कोई बी प्रेंटस साघी में अिरदी आ रखा यानि मूग का परलैसिज उसमें मुद्चा या मध्द है हम p10 का इंध circumstances का इलाज कर सकते हैं अब दोस्तों पेरलैसिस में कौन-कौन सी जड़ी बुटियां यूज कर सकते हैं, उसमें सबसे अच्छा जो काम करता है वो है अस्वगंदा, तो आप अस्वगंदा टेबलेट का यूज कर सकते हैं, उसके लब आप बलारिष्ट का यूज कर सकते हैं, निरगुंडी का यू यूज कर सकते हैं, इसके लब आप किसी भी आयरवेद चिक्षक से ये जानकारी ले सकते हैं, कि परलैसिस में हमें कौन-कौन साट्री ट्रेंड लेना है, वो आप ले सकते हैं, दोस्तों सबसे इंपोर्टेंट बात है कि आयरवेद के अनुसार लगवा होने पर हमें क्या चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, ये सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट क्यूस्टन होता है, तो दोस्तों सबसे बेले क्या खाएं, अगर आपको देनी का हार में अगर आप बात करते हों, आप अधरक्त, लैसून, मूली, काले चने, मूंगदाल, प्याज और सफेद परजन का आर्थ बताया गया है, मतलब जिससे जो रोग हुआ है, उसको आपको छोड़ना है, तो सबसे पहले आईरुदिम कोई भी चीज होती है, उसमें एक ही चीज बताते हैं, आपको तीखी नमकीन चीजों का यूज नहीं करना है, उसके लाव आपको पनीर चीज, मक् पेसाब इनका जो भी वेग है, उसको रोकना नहीं है, सराब नहीं पीनी है, ज्यादा सोचना नहीं है, और गर्मी से एकदम ठंड़े इस्तान पर जाने भी बच्चे, चिंता, ड्र, क्रोध, जो ऐसी चीजे हैं, उनको आपको ध्यान में रखना है, और इन चीजों का आप यूज कर सकते हैं, पैरलाइसिस के आयरविदिक दवा कितनी लाबदाइक होती है, अब आप इसकी बात करों, तो पैरलाइसिस की जो भी मेडिसिन है, उसमें ठीक होने की संभावना बहुत जादा होती है, तो आप रीकवरी के लिए आयरविद मेडिसिन का ज़रूर आपको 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 पैरलाइसिस के बारे में बताने की एकोसिस की है, दोस्तो ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए आप चैनल से लगातार बने रहे हैं, अगर आपका पैरलाइसिस से वांदित कोई भी क्यूसेन या आश्वर है, तो आप डारेक्वरी से पूछ सकते ह हैं, तब तक के लिए थेंक्यू